ना तड़पने के इसाज़त है ना फर्याद की गुट गुट के मर जाओं यही मर्जी है मेरे सयाद की जी हां मोदी जी मुस्लिम कौम के साथ आपने कम जुल्म ढहाएं जो अब ये कश्मीर फाइल जैसी मूवी को प्रमोट कर दिया सुनिए आप क्या कहते हैं अपने भाशन में मेरा विशय कोई फिल्म नहीं है मेरा विशय है कि जो सत्य है उसको सभी स्वरूप में देश के सामने लाना देश के भलाई के लिए होता है जी हाँ जो सत्य है उसे उसी स्वरूप में देश के सामने लाना चाहिए यही देश की भलाई है तो फिर 2002 के दंगों में जो कतले आम हुआ मुस्लिमों के साथ उसे भी तो देश के सामने लाना चाहिए 2002 के दंगों के लिए आपने जिस तरीके से क्रिया के उपर प्रतिक्रिया की थ्योरी दी उसको भी तो देश के सामने लाना चाहिए 2002 के दंगों में आपके RSS के, BJP के, बजरंग दल के, विश्व इंदु परिशत के गुंडों ने जिस तरीके से मुस्लिम मा, बेटियों की इज़त लूटी जिस तरीके से उनके गर्भ को चीर के एक बच्चे को भत्या कर डाली गर्भ के अंदर, वो भी तो सामने लाना चाहिए जिस तरीके से एक पासी परिवार की मा ने अपने आठ डस बदस के बच्चे को आज तक वो ढूनती है और उसको भी तो सामने लाना चाहिए अगर कश्मीर फाइल सामने लानी चाहिए थी और कश्मीर फाइल को आप प्रमोट करते हैं तो क्यूं मोदी जी क्यूं आपने परजारिया मुवी को रिलीस नहीं होने दिया वो भी तो सत्य घटना पे आधारी थी आपने क्यूं उसको आज तक रिलीस नहीं होने दिया कॉंग्रेस के MP एहसान जाफरी साहब के गरतन पे टायर लपेट के आपके गुंडों ने उन्हें आग के हवाले कर दिया ये सत्य भी बहार आना चाहिए कि किस तरीके से आपने लाशों के ठेर लगा दिये और कुए में उनको डाल के सारी कुए में आग लगा डाली मौदी ज शर्म अपनाओ राज्धिर्म जरूरी हैं नहीं पर आप राश ध्रम करने नहीं आये हैं सिर्फिन मुस्लिम करने आयो हैं जिस तरीके से हिंदु मुस्लिम करके आप अबरबत दे जी इतियास को बदर देना चाहते हैं वहारे वहार मोदी जी आप भारदीश के प्रधान मंत्री हैं या फिर RSS के फुल टाइम प्रचारक हैं अभी भी चट्डी पैन के प्रचार करने निकल पड़ते हैं अरे आपको कश्मीर फाइल के जरिये जब कश्मीरों की तकलीफे दुख और प्रतार्णा और मुसीबते दिखाई दे रही हैं तो आपको यह भी दिखाई देना चाहिए कि उस समय वहां पे किसी सरकार थी किसी की सरकार नहीं थी और उसमय मुफ्ती मौहमत सहीद जब अपना सरकार नहीं चला पा रहे थे तो वहां पे गवर्नर का साशन था और वो गवर्नर कौन था वो आपका नुमाइंदा था जिससे आपने बात में भारती जंता पाटी की टिकिट दी जगमोन को और वहां पे कैबिनेट मंतरी भी बने और उस टाइम पे दिल्ली में वीपी सिं दी है आपने युगाओं के दिमागों को जहर से भर डाला है और दिन दूर नहीं अगर यही परिस्तिती रही तो हमारा देश में ग्रह युद्ध में बदल जाएगा संभाली अपने आपको और संभाली अपनी वाली विलास और भाशनों को मूवियों के उपर किसी तरह की कमिंट नहीं होने चाहिए आपको तठस रहना चाहिए आप देश के प्रधान मंत्री हैं आप कुसी आरे से संग के प्रचारक नहीं है आज मैं इतना ही कहना चाहूंगे कि देश को बचा लीजिए ये देश बहुत गलत तरीके से गलत दिशा में चाहता जा रहा है इस पर उनकी वज़ा से हमें किसी तरीके से अपने मन और विचारों में बदलाव नहीं लाना चाहिए हम भारत देश के वासी हैं और हिंदू, मुस्लिम, सिख, इसाई सभी हमारे देश के भाई हैं और हमें सब के साथ मिल जूल के रहना है यही हमारा समीधान कहता है यही हमारा स न वोड़ा यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे जरूर शेर कीजिए इसे सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों दोस्तों साथियों से भी सब्सक्राइब कराईए